So hello guys, welcome back to Apna College. और आज के इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम है स्कोप्स। तो स्कोप्स यार सारी programming लैंग्वेजेस के अंदर होते हैं और हर एक के अंदर यार डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्कोप्स होते हैं डिपेंडिंग अपॉन कौन सी लैंग्वेज है। तो Javascript के अंदर यार स्कोप बहुत ही डिफरेंट तरीके से एक्ट करते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको समझाऊंगा यार स्कोप्स होते क्यों हैं। पहली बात तो यार ये काम में क्यों लिए जाते हैं, ऐसा क्यों है कि कहीं पे हम किसी वेरिएबल को एक्सेस कर पा रहे हैं, कहीं पे नहीं कर पा रहे हैं, ये चीज़ क्यों होती है। फिर हम देखेंगे यार कितने टाइप के स्कोप्स होते हैं और हर एक स्कोप को डिटेल में विथ एग्जाम्पल हम समझने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो यार स्कोप्स क्यों होते हैं, क्यों हमारे प्रोग्राम के अंदर किसी वेरिएबल को हमको एक्सेस करने से मना किया जा रहा है। तो बेसिकली यार programming के अंदर एक प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एक्सेस। अब इसका क्या मतलब है? तो बेसिकली हमको यार जितना कम एक्सेस मिले और उसमें हम कितना ज़्यादा आउटपुट निकाल सके, ये programming के अंदर हम बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। इसीलिए रिसोर्स जितने कम हम यूज़ में ले सकें उतने कम रिसोर्स में हम ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट निकालना चाहते हैं। इसीलिए यार स्कोप क्या होते हैं, इनसे हमको सेपरेशन ऑफ कोड मिलता है कि हम हमारे कोड को सेपरेट कर सकें और साथ में हम यार पर्टिकुलर कोड को उसी जगह पे यूज़ करें और उन वेरिएबल्स को वहीं तक सीमित रखें ताकि मेमोरी एलोकेशन भी कम हो, हमारे रिसोर्सेज हम कम यूटिलाइज करें और आउटपुट जो है उतना ही आए अच्छे से। तो इसीलिए यार हम स्कोप्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब शुरुआत करते हैं। स्कोप्स यार Javascript के अंदर दो तरह के होते हैं, एक है ग्लोबल स्कोप, दूसरा है लोकल स्कोप जिसको हम फंक्शनल स्कोप भी कहते हैं, ठीक है। लेकिन ई एस सिक्स के बाद में दो नए कीवर्ड आए थे, लेट और कॉन्स्ट, और उन्हीं के साथ में एक नया स्कोप भी आया था जो कि है ब्लॉक स्कोप। तो तीनों स्कोप्स को हम अच्छे से इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ग्लोबल स्कोप, ठीक है। तो एग्जाम्पल से शुरू करते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है जिसका नाम है अमल। अब पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था जब भी Javascript का कोड एग्जीक्यूट होता है एक एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बनता है। सबसे पहले क्रिएशन फेज होती है जिसमें हमारी मेमोरी जो है एलोकेट होती है और उसके बाद में हमारा कोड जो है वो एग्जीक्यूट हो रहा होता है, है ना। तो यहाँ पर भी सेम प्रोसीजर फॉलो होगा क्योंकि हम Javascript का ही यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल बनाया है जिसका नाम है नेम और उसमें हमने वैल्यू डाली है अमल। अब ग्लोबल स्कोप के अंदर ऐसा होता है कि जो भी कोड हमने किसी फंक्शन या फिर किसी ब्लॉक, ब्लॉक का मतलब है यार बेसिकली आप कोई भी कर्ली ब्रेसेस के अंदर अपना जब कोड लिखते हो तो उसे हम कहते हैं एक ब्लॉक। तो एक ब्लॉक के अंदर अगर आपने कोई कोड लिखा है या फिर हम कहें किसी फंक्शन के अंदर आपने कोई कोड लिखा है तो वो लोकल स्कोप या फिर ब्लॉक स्कोप होगा। उसके अलावा कोई भी आपने वेरिएबल बनाया है उसके बाहर तो उसे हम कहते हैं ग्लोबल स्कोप, ठीक है। समझ में आ गया। जो भी वेरिएबल आप बाहर बना रहे हो किसी भी स्कोप से, चाहे वो लोकल स्कोप है चाहे वो ब्लॉक स्कोप है, आपका वेरिएबल ग्लोबल होने वाला है। तो इस केस में नेम जो हमने बनाया है वेरिएबल वार कीवर्ड को यूज करके, वो एक ग्लोबल स्कोप में आया है, ठीक है। और जब हम वार कीवर्ड का यूज करते हैं तो वो अटैच हो जाता है हमारे विंडो ऑब्जेक्ट के साथ में। अब ये विंडो ऑब्जेक्ट क्या है? तो बेसिकली जो ग्लोबल स्कोप होता है वो एक ग्लोबल ऑब्जेक्ट को यूज़ करता है। और दो एनवायरनमेंट होते हैं हमारे Javascript के अंदर, एक तो हमारा नोड जेएस का एनवायरनमेंट नॉर्मली और दूसरा होता है हमारा ब्राउजर एनवायरनमेंट। तो इन दोनों एनवायरनमेंट के अंदर अलग अलग ग्लोबल ऑब्जेक्ट्स का यूज़ किया जाता है। नोड एनवायरनमेंट में हम ग्लोबल ऑब्जेक्ट का यूज़ करते हैं, जबकि ब्राउजर एनवायरनमेंट जो कि अभी हम देख रहे हैं उसके अंदर एक ऑब्जेक्ट होता है विंडो ऑब्जेक्ट। और ये सारे ऑब्जेक्ट्स डिफॉल्ट हमको हर वेब एप्लीकेशन में मिलते हैं। जब भी Javascript रन करता है हमारे ब्राउजर में, हमेशा विंडो ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यार, इस कोड के कोई भी ऑब्जेक्ट मैंने नहीं बनाया है ना, लेकिन अब जैसे ही मैं यहाँ पे लिखूंगा विंडो तो आप देख सकते हो यार मेरे को ये ऑब्जेक्ट दिख रहा है और इसके अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टीज, बहुत सारे मेथड्स, बहुत सारी वैल्यूज है और ये सारी वैल्यूज ग्लोबल है। तो ये जो विंडो ऑब्जेक्ट है ये हमेशा ब्राउजर यानी Javascript इंजन खुद से बनाता है और इसके अंदर हमारा ये जो वार में मैंने नेम वेरिएबल बनाया है वो इसके अंदर प्रॉपर्टी के रूप में अटैच हो गया। अब ये ऑटोमेटिकली होता है और ये वार कीवर्ड की वजह से होता है और इस चीज़ को हम अगले वीडियो में समझेंगे जिसमें मैं आपको डीपली बताऊंगा वार कीवर्ड, लेट कीवर्ड और कॉन्स्ट कीवर्ड में क्या डिफरेंस है, होइस्टिंग क्या होती है, क्लोजर्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे तब उस वीडियो के अंदर हम अच्छे से समझेंगे। अभी के लिए मैं आपको एक बार प्रूफ के तौर पर बता देता हूँ। जैसे ही मैं विंडो डॉट नेम लिखूंगा ना, तो आप देखिए यार कैसे हमारा आउटपुट में आ रहा है अमल। अब मैंने अमल बनाया है वार कीवर्ड को यूज करके, लेकिन मैं एक्सेस कर पा रहा हूं उसे विंडो डॉट नेम यानी विंडो ऑब्जेक्ट की एक प्रॉपर्टी के रूप में। तो ये वियर्ड सी चीज है और ये आपको ऐसी चीजें खाली Javascript के अंदर ही देखने को मिलेगी, है ना। तो आपको ग्लोबल स्कोप अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी तक नहीं आया तो एक काम करते हैं, थोड़े से और एग्जाम्पल देखते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ग्लोबल स्कोप क्या होता है। तो यहाँ पे मैंने वेरिएबल बना रखा है नेम नाम का। फटाफट से नीचे आते हैं, यहाँ पे एक नया फंक्शन बनाते हैं जिसका नाम रखते हैं हम से नेम, जैसा कि हमको ये ऑटो पायलट बता रहा है। और फिर हम क्या करेंगे, कॉन्सोल लॉग नेम कर देंगे और फटाफट से इसको कॉल कर देते हैं यहाँ पे से नेम, ठीक है। अब जैसे ही मैं इस फंक्शन को कॉल करूंगा, आप बताओ क्या होगा। बिहाइंड द सीन्स हमारा एक नया एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बनेगा, उसके अंदर एक वेरिएबल जो है वो ऑलरेडी जा चुका है, उसके अंदर दूसरा हमारा जो कॉन्सोल लॉग है उसका एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बनके हमको आउटपुट दिखाएगा, ठीक है। तो जैसे ही मैं इसे सेव करता हूं, आप देख सकते हो यहाँ पे अमल जो है वो आउटपुट में आ रहा है। अब ये जो अमल है वो हमारा ग्लोबल स्कोप के अंदर ग्लोबल वेरिएबल है, इसीलिए हम इसको एक नए फंक्शन के अंदर एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। अब मान लो मैं एक वेरिएबल बनाता हूं वार नाम का, और यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, वेरिएबल का नाम लिखते हैं मान लो मार्क्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा marks is equal to ten, और फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको कॉन्सोल डॉट लॉग से कॉन्सोल करवा लेते हैं, ठीक है। तो अब जैसे ही मैंने इसको कॉन्सोल करवा के सेव किया, आप देखना मैं पहले ही बता रहा हूं इसमें एक एरर आने वाली है।
जैसे ही मैंने सेव किया आप देख सकते हो रेफरेंस एरर नॉट डिफाइंड आ रही है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि यार वो जो वेरिएबल मैंने बनाया था वो एक लोकल स्कोप या फिर मैं कहूं तो फंक्शन स्कोप के अंदर है। क्योंकि वो उस पर्टिकुलर ब्लॉक के अंदर है, उसके बाहर हमने जो भी कोड लिखा है उसकी एक्सेस नहीं है। अब ये क्यों हो रहा है एक बार फिर से समझने की कोशिश करते हैं। तो पिछले वीडियो को याद कीजिए, मैंने आपको बताया था एक एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट होता है जब भी हमारे वेरिएबल्स को मेमोरी एलोकेट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप कोड को ढंग से पढ़ोगे तो सबसे पहले एक ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बना, उसके अंदर हमारा नेम जो अमल है वो वेरिएबल डिक्लेयर हो गया, ठीक है। फिर एक नया एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बना उस पर्टिकुलर फंक्शन के अंदर जिसका नाम था से नेम, और उसके बाद में उस पर्टिकुलर फंक्शन में जो वेरिएबल हमने डिक्लेयर किया वो उस फंक्शन के अंदर ही मेमोरी एलोकेट हुई, उसके अंदर ही उसका कोड एग्जीक्यूशन हुआ, और जैसे ही वो कॉल बाहर आ गई हमारा जो वेरिएबल है वो डिस्ट्रॉय हो गया। आप समझ रहे हो? और क्योंकि वो डिस्ट्रॉय हो गया और उसके बाद अगर आप उसको एक्सेस करोगे तो आपको उसका जो एरर है वो दिख जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से हमारा कोड एग्जीक्यूट होता है और इसीलिए आप इस एरर को देख रहे हो। और ये सारी चीज़ें आप बोलोगे यार बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और ये कब काम आएगी, ये तो मेरे काम ही नहीं। तो यार ऐसी बात नहीं है, ये मेनली आपको काम आने वाली है इंटरव्यूज़ में, ठीक है। तो इंटरव्यूज़ में काफ़ी बार आपको पूछा जाएगा कि कोड कैसे एग्जीक्यूट होता है, एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट क्या होता है, होइस्टिंग क्या होता है, क्लोजर्स क्या होता है, स्कोप क्या होता है, var keyword, let keyword, const keyword, सारी चीज़ें आपको पूछी जाती है। और इसीलिए मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता रहा हूँ ताकि हम आगे बढ़े, थोड़ा और डीप डाइव करें Javascript के अंदर, उससे पहले हमको ये सारी चीज़ें समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। तो I hope आपको अभी ग्लोबल स्कोप क्लियर हो चुका है। मूव करते हैं नेक्स्ट लोकल स्कोप की तरफ। तो अब क्या करते हैं, अब हम लोकल स्कोप को भी एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं कि लोकल स्कोप कैसे काम करता है, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल को मैं कॉमेंट आउट कर देता हूं ताकि हमको डिस्टर्ब ना करे और, और थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं। एक नया एग्जाम्पल मैंने ऑलरेडी बना रखा है, मैं इसको अनकॉमेंट कर रहा हूँ और उसके अंदर आप देख सकते हो हमने एक फंक्शन बनाया है फर्स्ट नाम का, और इस फंक्शन के अंदर हमने एक और फंक्शन बनाया है चाइल्ड ऑफ फर्स्ट, ठीक है। तो अब मैं क्या करने वाला हूं, इसके अंदर जाते हैं और एक नया वेरिएबल बनाते हैं। नाम मैं रख रहा हूं इसका var x is equal to one, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कॉन्सोल डॉट लॉग लिखेंगे और x को कॉन्सोल करवा देते हैं। फिर हम जो चाइल्ड फंक्शन है उसका चाइल्ड ऑफ फर्स्ट नाम का जो हमने फंक्शन बनाया है इसको भी करवा देते हैं कॉन्सोल डॉट लॉग एक्स। तो आप गेस कीजिए इसका आउटपुट क्या आएगा जैसे ही हम इस चाइल्ड ऑफ फर्स्ट नाम के फंक्शन को कॉल करवाएंगे उसके बाद, ठीक है। तो और हमको साथ में यार फर्स्ट फंक्शन को भी कॉल करना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैंने इसको भी कॉल कर दिया यहाँ पे फर्स्ट फंक्शन, और उसके बाद में अब हम सेव करते हैं और बताओ आप इसका आउटपुट क्या आएगा। पॉज कीजिए इस वीडियो को और कमेंट्स में बताइए यार इसका आउटपुट क्या आएगा। तो स्टार्ट करते हैं। अब जैसे ही मैं इसको सेव करूंगा आप देखना यार आउटपुट क्या आने वाला है। आउटपुट सबसे पहले आएगा हमारा कॉन्सोल लॉग जो x है उसकी वैल्यू वन फर्स्ट वाले फंक्शन के अंदर से। फिर हम जैसे ही सेकंड फंक्शन को कॉल करते हैं जिसका नाम है चाइल्ड ऑफ फर्स्ट, उसके अंदर भी हमने कॉन्सोल लॉग करवा रखा है x। अब वो जो x है उसकी वैल्यू वो फेच करेगा उसके पेरेंट फंक्शन से और आउटपुट करवा देगा। तो दोनों जगह हमारा वन जो है वो आउटपुट में आ जाना चाहिए। अब जैसे ही मैं सेव करता हूँ आप देख सकते हो यार वन और वन हमारा आउटपुट में आ रहा है। अब मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको। अब जैसे कि मैंने पिछले वाले फंक्शन के अंदर एक वेरिएबल बनाया था var x, अब क्या करेंगे हम एक और वेरिएबल बना देंगे उस चाइल्ड ऑफ फर्स्ट फंक्शन के अंदर। और अब क्या होगा, हमारा नया वेरिएबल बन गया उस सेकंड वाले एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट के अंदर। पहला वेरिएबल हमारा बना फर्स्ट फंक्शन के एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट के अंदर और उसी के अंदर एक नया एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट था, उसके अंदर भी हम क्या कर रहे हैं, एक var x नाम का वेरिएबल बना रहे हैं। मैं आपको थोड़ा ड्रॉ करके बता देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास क्या है, एक एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है फर्स्ट फंक्शन का, है ना, उसके अंदर एक वेरिएबल है x जिसकी वैल्यू हमने लिखी है वन, ठीक है। फिर हमने एक और एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बनाया जो कि फर्स्ट फंक्शन के अंदर ही है, ये चीज याद रखना, फर्स्ट फंक्शन के अंदर ही हमने दूसरा एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बनाया है और इस एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट के अंदर अभी तक हमने x नया वेरिएबल नहीं बनाया था। पर अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे मैं लिखता हूं var x is equal to two, ठीक है, सेम नाम का वेरिएबल हमने इसके अंदर बना दिया। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि दोनों वेरिएबल का नाम सेम होने के बावजूद उनकी वैल्यूज जो है वो अलग आएगी, ठीक है। तो यही मेन पॉइंट है इस एग्जाम्पल का। तो मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं कि यहाँ पे आप स्कोप से सेम नाम के दो वेरिएबल को अलग-अलग तरीके से एक्सेस कर सकते हो, अलग-अलग वैल्यू के साथ, ठीक है, क्योंकि एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट जो है वो अलग है। तो इसके एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट में हमने वन लिखा है, लेकिन इसके एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट में हमारा टू है। तो जब हम इसके एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट के साथ में कंसोल लॉग करवाने वाले हैं तो आउटपुट आएगा टू, लेकिन जब हम इसके एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट के साथ में कंसोल लॉग करवाएंगे तो आउटपुट में आएगा वन, ठीक है। तो जैसे ही मैं इसको सेव करता हूं आप देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो पहले आ रहा है वन, फिर आ रहा है टू, है ना। आप समझ गए होंगे कैसे एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट चल रहा है और क्यों हमारा लोकल स्कोप अलग तरीके से एक्ट कर रहा है आ, हमारे ग्लोबल स्कोप से। अब एक और एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। अब हम क्या करने वाले हैं, एक ग्लोबल स्कोप में एक वेरिएबल बना देते हैं, ठीक है। यहां पर मैं ऊपर आता हूं, var, यहाँ पर हम लिखते हैं y is equal to, या फिर हम x ही ले लेते हैं, x is equal to zero, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, सेकेंड जो हमारा फंक्शन है उसके अंदर आ जाते हैं और इसमें हम कॉन्सोल लॉग करवा रहे हैं console dot log x, ठीक है। अब इसको जब मैं कॉल करूंगा सेकंड फंक्शन को, तो फटाफट से जाके कमेंट्स में यार गैस कीजिए उससे पहले कि मैं इस फंक्शन को कॉल कर दूं, ठीक है। तो मैंने कॉल किया, सेव किया और अब आप देख सकते हो आउटपुट में आ रहा है जीरो। जीरो क्यों आ रहा है? क्योंकि यार हमने कॉन्सोल लॉग किया है सेकंड फंक्शन से, और सेकंड फंक्शन से पहले वाले एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट जो कि ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट था उसके अंदर एक वेरिएबल था x जिसकी वैल्यू थी वन।
I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी कि कैसे लोकल स्कोप काम कर रहा है। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट स्कोप की तरफ जो कि है ब्लॉक स्कोप। तो ब्लॉक स्कोप को समझाने से पहले पहले मैं आपको बता देता हूं ब्लॉक क्या होता है। तो जब आप एक फंक्शन बनाते हो तो आप पैरेंथेसिस बनाते हो, फिर कर्ली ब्रेसेस, कर्ली ब्रेसेस, उसके अंदर आपका कोड। अब ये जो कर्ली ब्रेसेस लिखे हैं आपने, इसी को हम कहते हैं ब्लॉक। तो Javascript के अंदर आप अगर एक कोड लिखते हो, जैसे कि यहाँ पे आपने एक वेरिएबल बना दिया x और इसको आपने कंसोल लॉग करवाया, मान लीजिए यहाँ पे x, और पहले वाले कोड को हम क्या करते हैं, कमेंट आउट कर देता हूं मैं, तो इसको हमने कर दिया कमेंट। अब मैं नीचे आ जाता हूं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो हमने ब्लॉक बनाए हैं इसके अंदर जो भी कोड रहेगा उसका स्कोप एक ब्लॉक स्कोप कहलाएगा। ठीक है, अब जो ब्लॉक स्कोप है वो सिर्फ लेट और कॉन्स्ट कीवर्ड में ही काम आता है। जब आप वार से यूज करने वाले हो तब ये चीज काम नहीं आएगी। क्या मतलब है इसका, अभी हम समझते हैं एग्जाम्पल से। तो यहाँ पर मैंने वार का यूज किया है और var x is equal to one मैंने लिख दिया और कंसोल लॉग एक्स भी हमने कर रखा है, है ना। तो अब जब मैं बाहर एक और आ, सबसे पहले तो मैं हम इसको एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं ताकि इसका आउटपुट पता चले। तो सेव किया मैंने, आप देख सकते हो कंसोल लॉग में आ रहा है वन, जो कि एकदम आ, हम एक्सपेक्ट भी करते हैं। ठीक है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक नया वेरिएबल बना दूं x is equal to ten, है ना, और अब अगर मैं इसको सेव करूं तो भी हमारा आउटपुट जो आ रहा है वो वन आ रहा है, ये भी हम एक्सपेक्ट करते हैं। लेकिन अब जैसे ही मैं इसे यहाँ पर कंसोल लॉग करवा रहा हूँ बाहर, तो आपके हिसाब से क्या आउटपुट आना चाहिए, क्योंकि यार हमने जो स्कोप है वो बदल दिया है, स्कोप हमारा चेंज हो गया, तो हमारा जो एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है वो भी डिलीट हो जाता है। तो यार हमारी वैल्यू जो है हम टेन एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन यहाँ पर यार आप देखो सेव करने के बाद में आउटपुट हमारा आ रहा है वन। अब ऐसा क्यों हो रहा है समझते हैं। और समझने से पहले मैं आपको बता दूं यार, क्योंकि हम यहाँ पे वार कीवर्ड का यूज कर रहे हैं इसीलिए ये चीज़ नहीं चल रही। अगर मैं इसी की जगह लेट लिख दूं तो हमारा आउटपुट जो आएगा वो यहाँ पर टेन आने वाला है। सेव करते हैं और अब हमारा आउटपुट आ रहा है वन और टेन। क्यों? क्योंकि यार लेट जो कीवर्ड है वो अलग है, वार जो कीवर्ड है वो अलग है। अब कितने अलग है, क्या क्या चीज़ें इसमें अलग है, क्या डिफरेंस है, क्यों अलग है, आने वाले वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में हम ये सारी चीज़ें देखेंगे। लेकिन अभी के लिए समझते हैं कि ब्लॉक स्कोप क्या होता है। तो ब्लॉक स्कोप बेसिकली इसके अंदर जितना भी कोड लिखा है आपने इस ब्रेसेस के अंदर, अब ये ब्रेसेस कहाँ हम लगा सकते हैं, हम इफ ब्लॉक लिखते हैं, है ना, तो वो भी एक ब्लॉक है। स्विच स्टेटमेंट लिखते हैं, वो भी एक ब्लॉक है। फंक्शंस लिखते हैं, वो एक लोकल स्कोप हो जाते हैं, वो ऑलरेडी पहले से थे, बट ई एस सिक्स के बाद में आप इफ स्टेटमेंट के अंदर भी कोई कोड लिखते हो तो उसका स्कोप पर्टिकुलर उस इंडेक्स के अंदर ही होता है। जब आप फॉर लूप लिखते हो तब आप कर्ली ब्रेसेस बनाते हो तो उसके अंदर का कोड उसके अंदर तक ही सीमित रहता है। और इसीलिए यार जब भी आप फॉर लूप यूज करोगे ना, ध्यान रखिए वहां पे लेट कीवर्ड को यूज करना, वार यूज कर दिया तो एरर आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। और इसीलिए जावास्क्रिप्ट प्रोग्रामर्स यार बहुत कम रिकमेंड करते हैं कि वार कीवर्ड का यूज़ करें। मैं भी नहीं रिकमेंड करता हूं बिल्कुल भी वार कीवर्ड का आप यूज़ करो। और ग्लोबल वेरिएबल तो कभी भी मत बनाना, क्योंकि यार ग्लोबल वेरिएबल्स आपको बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी फेस करवा सकते हैं जब भी हम रन टाइम में एरर देखते हैं और हमको समझ में नहीं आती है, क्योंकि यार हमने ऑलरेडी ग्लोबल स्कोप में उस वेरिएबल को बना रखा होता है। तो ये गलती मत करना कभी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो बेसिकली हमने यार वार कीवर्ड से एक एक्स नाम का वेरिएबल बनाया। अब ये जो वेरिएबल है वो विंडो ऑब्जेक्ट के जाके अटैच हो गया। अब ये जो विंडो ऑब्जेक्ट है वो आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगा और इसीलिए एक्स जो बनाया है हमने वो भी आपका साथ कभी नहीं छोड़ने वाला है। तो ये मानते हैं यार सबका साथ सबका विकास में, तो हम भी उसी में मानते हैं ना। तो हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर x की वैल्यू जो है वो 10 है। अब जैसे ही आप स्कोप में गए, उसने उस x को बदल दिया 1 से। उसने क्या किया, विंडो डॉट एक्स जो था उसको बदल दिया 1 से। अब जैसे ही वो बदला तो यहाँ पर चाहे आप उस पिछले वाले x को एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया था सबका साथ सबका विकास, तो वो हमेशा हमारे साथ रहने वाला है। विंडो ऑब्जेक्ट वो हमारे साथ ही है और उसको जैसे ही आपने कंसोल लॉग करवाया, यहाँ पर हमारी वैल्यू जो आई वो आ गई 1, ठीक है। तो ये था ब्लॉक स्कोप। तो एक और एग्जांपल देख लेते हैं जो कि मैं ऑलरेडी आपके लिए बना चुका हूं। तो फटाफट से इसको अनकमेंट कर देता हूं और यहां पर आप देख सकते हो हमने एक if statement बनाया है जिसके अंदर कर्ली ब्रेसेस में हमारा वेरिएबल डिक्लेयर हो रहा है। अब यहां पर देखने वाली चीज ये है कि हमने लेट कीवर्ड का यूज किया है, ठीक है, और लेट कीवर्ड ब्लॉक स्कोप में अच्छे से काम करता है, लेट और कॉन्स्ट, ठीक है। तो ये क्या होगा, यहाँ पर ये जो वेरिएबल बन रहा है वो वहीं तक सीमित रहेगा और बाहर जब हम इसको कंसोल लॉग में लॉग करवा रहे हैं तो आप देख सकते हो साइड में ऑलरेडी एरर आ रही है क्योंकि मैं इसको सेव कर चुका हूँ, ठीक है। सेव करके दिखाऊँ तो आपको आउटपुट में दिख रहा होगा कि ये फंक्शन जो है वो एरर दे रहा है। लेकिन अगर मैं इसी की जगह वार कीवर्ड का यूज करता हूं तो क्या होता है, चलिए देखते हैं। तो यहां पर मैं सिंपली लेट को कर दूंगा वार और सेव करता हूं। आप देख सकते हो यार आउटपुट में आ रहा है बार। अब ऐसा क्यों हो रहा है, लेट वार बार देखते हैं। तो यहां पर हमने फू को एक ग्लोबल वेरिएबल की तरह डिक्लेयर कर दिया। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने ब्लॉक स्कोप में एक वार कीवर्ड को यूज किया है जो कि वहां काम में नहीं आता है, वो उसको as a global variable he treat करेगा। तो विंडो ऑब्जेक्ट के साथ में हमारा वेरिएबल फू जुड़ चुका है और इसीलिए अब जब भी आप इसको अपने प्रोग्राम में एक्सेस करोगे ये हमको हमेशा दिखता रहेगा, ठीक है। तो आप समझ गए, जब एक ब्लॉक स्कोप हो तब आप लेट और कॉन्स्ट का ही यूज कर सकते हो। और यही खास बात है ब्लॉक स्कोप की, और ये इंट्रोड्यूस हुआ था ES6 के बाद में।
ओके, आई होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जो कि है लेक्सिकल स्कोप। अब भैया आपने तो कहा था तीन तरह के स्कोप होते हैं, ये चौथा कहाँ से लेकर आ गए? तो यार ये बेसिकली एक स्कोप नहीं है, ये एक इनहेरिटेंस जैसा आप कह सकते हो एक मेथड है, एक कॉन्सेप्ट है जिसको आपको समझना ज़रूरी है। लेक्सिकल स्कोप जो है इसका भी मैंने एक एग्जाम्पल बना रखा है। अब लेक्सिकल स्कोप को आप समझ सकते हो इनहेरिटेंस की तरह। तो जैसा कि मैंने आपको इनहेरिटेंस वाली वीडियो में बताया था कि क्या होता है, आपके पापा मम्मी जो होते हैं उनमें से कुछ क्वालिटीज़ आपके अंदर आ जाती है। सिमिलरली एक जब हम फंक्शन बनाते हैं उसके अंदर एक और फंक्शन बनाते हैं तो उस पेरेंट फंक्शन की प्रॉपर्टीज़ उस चाइल्ड फंक्शन में ऑटोमेटिकली आ जाती है, और उसके अंदर एक और चाइल्ड अगर हुआ तो उसके अंदर उसके पेरेंट वाले फंक्शन की प्रॉपर्टीज़ आ जाएगी। प्रॉपर्टीज़ कहो चाहे वेरिएबल्स कहो, वो सारे वो एक साथ जुड़ जाएंगे, ठीक है। बट वाइस वर्सा पॉसिबल नहीं है, मतलब आपने किसी चाइल्ड प्रॉपर्टी में कुछ बना दिया वेरिएबल तो आप उसको पेरेंट में नहीं एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो इनहेरिटेंस अगर आपने पढ़ा है कहीं पे भी तो आपको ये चीज़ अच्छे से पता होगी कि कैसे वर्क करती है। मैंने क्लास वाले वीडियो में भी बताया था, हम एक्सटेंड कीवर्ड का यूज़ करते हैं, क्लासेस को एक्सटेंड करते हैं, सेम कॉन्सेप्ट है, बट यहाँ पर हम बात कर रहे हैं लेक्सिकल स्कोप की, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल मैंने बना रखा है। अब इसके अंदर क्या हो रहा है, एक फंक्शन है जिसके अंदर हम वार कीवर्ड की मदद से एक नेम लिख रहे हैं और फंक्शन का नाम है दादा, क्योंकि मैं कहना चाह रहा हूँ कि एक दादा जो है उनके जो बेटे हैं यानी हमारे पापा जो है उनके अंदर जो दादा की प्रॉपर्टीज़ आ रखी है वो हम भी एक्सेस कर सकते हैं एज अ चाइल्ड, ठीक है। यही मैं इसके अंदर बताना चाह रहा हूँ। तो हम क्या करेंगे इसमें, इसको कंसोल लॉग करवा के देखते हैं, ठीक है। तो अब मैं जैसे ही पापा के अंदर आ जाता हूँ, ठीक है, पापा के अंदर आते हैं और बेटा को बोलते हैं कि पापा को फ़ोन लगा के पूछो कि पापा दादा का नाम क्या है, है ना। यही हम कर रहे हैं इसमें। तो यहाँ पे हमने कंसोल लॉग कर दिया। अब इस फंक्शन को कॉल करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम बेटा फंक्शन को कॉल कर लेते हैं और पापा ने बुलाया बेटा को, बेटा, और फिर दादा ने बुलाया पापा को, ठीक है। तो पापा, और अब आउटपुट क्या आएगा वो आप गेस कीजिए, पॉज कीजिए वीडियो को, देखिए, सोचिए क्या आउटपुट आएगा। यहाँ पे कंसोल लॉग में बेसिकली सिंपल ही है, यहाँ पर दादा का नाम है अमलेश कुमार, तो अमलेश कुमार ही इसमें आउटपुट आएगा, ठीक है। तो उसके लिए हमको कॉल करना पड़ेगा दादा को, है ना। तो मैंने दादा को कॉल किया। अब जैसे ही मैं इसको सेव करता हूँ आप देख सकते हो आउटपुट में आ रहा है अमलेश कुमार, ठीक है। और ये चीज़ है लेक्सिकल स्कोप, मतलब आप एक फंक्शन के अंदर किसी फंक्शन को जब बनाते हो तो उसके पास पूरा राइट है कि उसके पेरेंट फंक्शन को वो कॉल कर सके, वो देख सके कि उसके अंदर क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ है, क्या-क्या वेरिएबल्स है, ठीक है।
I hope ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। थोड़ा और एग्जाम्पल की मदद से देखते हैं क्या क्या चीज़ें हम इसके अंदर सीख सकते हैं इस एग्जाम्पल से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दादा पापा बेटा की रिलेशनशिप देख ली है। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम पापा को पूछेंगे कि बेटे को क्या पसंद है। तो बेसिकली मैं क्या कह रहा हूँ कि यहाँ पे हमने फंक्शन बेटा के अंदर एक वेरिएबल बनाया है लाइक्स। चेक करते हैं कि उस लाइक्स का एक्सेस उसके पापा यानी पापा वाले फंक्शन, उसके पेरेंट फंक्शन को है या नहीं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहीं पे कॉन्सोल लॉग लिखते हैं, कॉन्सोल डॉट लॉग लाइक्स, ठीक है। अब मैंने सेव किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो अनकॉट रेफरेंस एरर हमको आ रहा है लाइन नंबर 150 पर। और ऐसा क्यों है? क्योंकि जैसा कि मैंने बताया उसका जो एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है वो एंड हो जाता है जैसे उसकी कॉल जो है वो खत्म हुई। अब जैसे ही कॉल खत्म हुई, एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट था वो जो लाइक्स वाला वेरिएबल हमने बनाया है वो वहीं पे डिस्ट्रॉय हो गया। जैसे ही डिस्ट्रॉय हुआ हम एज अ पेरेंट भी उसे एक्सेस नहीं कर सकते। तो यही चीज़ है लेक्सिकल स्कोप। तो आई होप स्कोप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आई होगी। अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, हम देखेंगे कि यार वार, लेट और कॉन्स्ट में क्या फ़र्क है, किस स्कोप में क्या काम आता है, क्यों वो विंडो ऑब्जेक्ट से अटैच हो जाता है, और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि क्लोजर्स, होइस्टिंग और भी लाइक बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। मैं मिलूंगा अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a great day and I will surely catch you up guys in the next one.